हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ ठीक होंगे। आइए आज आपका नया पाठ शुरू करते हैं, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। इस पाठ में हम देखेंगे रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफीय विधि से हल और ये भी सीखेंगे एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि, जिसमें प्रतिस्थापना विधि देखेंगे, फिर विलोपन विधि देखेंगे और व्रज गुणन विधि भी सीखेंगे। और हम इस पे भी चर्चा करेंगे दो चरों के रैखिक समीकरणों के युग्मों में बदले जा सकने वाले समीकरण। तो आइए हम देखते हैं रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफीय विधि से हल। आप जानते हैं कि वह समीकरण जिसको ax plus B Y plus C बराबर शून्य के रूप में रखा जा सकता है, जहां a, b और c वास्तविक संख्याएं हैं और a और b दोनों शून्य नहीं हैं। दो चरों x और y में एक रैखिक समीकरण कहलाता है। आपने यह भी पढ़ा है कि ऐसी समीकरण का हल संख्याओं के मानों में एक युग्म होता है, एक x के लिए तथा दूसरा y के लिए, जो समीकरण के दोनों पक्षों को बराबर कर देता है। समीकरण का प्रत्येक हल उसको निरूपित करने वाली रेखा पर स्थित एक बिंदु होता है। अर्थात दो चरों वाले रैखिक समीकरण ax plus B Y plus C बराबर शून्य का प्रत्येक हल xy एक समीकरण को निरूपित करने वाली रेखा के एक बिंदु के संगत होता है और विलोमतः भी ऐसा होता है। दो चरों x और y में रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप a1x plus b1y plus c1 बराबर शून्य और a2x plus b2y plus c2 बराबर शून्य है, जहां a1, b1, c1, a2, b2, c2 सभी वास्तविक संख्याएं हैं और a1 की घात दो प्लस b1 की घात दो शून्य के बराबर नहीं है। उदाहरण के लिए दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस सात बराबर शून्य और नौ एक्स माइनस दो वाई प्लस आठ बराबर शून्य, पाँच एक्स बराबर वाई और माइनस सात एक्स प्लस दो वाई प्लस तीन बराबर शून्य। ज्यामितीय दृष्टि से एक तल में यदि दो रेखाएं दी हों तो निम्न में से केवल एक ही संभावना हो सकती है।
दोनों रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, अर्थात वे समांतर हैं। और तीसरा, दोनों रेखाएं संपाती हैं। आइए इसकी मदद से अब हम आपकी प्रश्नावली तीन दशमलव एक हल करते हैं। पहला प्रश्न है, आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है, सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। क्या ये मनोरंजक है? इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो देखते हैं कैसे हम इसका उत्तर हल करेंगे। मान लीजिए आफ्ताब की वर्तमान आयु x वर्ष है, पुत्री की वर्तमान आयु y वर्ष है। सात वर्ष पूर्व आफ्ताब की आयु क्या रही होगी? X माइनस सात वर्ष। और पुत्री की आयु क्या रही होगी? Y माइनस सात वर्ष। तो प्रश्न के अनुसार हमें प्राप्त होगा x माइनस सात बराबर सात गुना y माइनस सात, जिसको हम लिख सकते हैं x माइनस सात बराबर सेवन वाई माइनस उनचास या x माइनस सात वाई बराबर माइनस बयालीस। इसको हम पहली समीकरण मान लेते हैं। तीन वर्ष बाद आफ्ताब की आयु क्या हो जाएगी? X प्लस तीन वर्ष। पुत्री की आयु क्या हो जाएगी? Y प्लस तीन वर्ष। तो प्रश्न के अनुसार हमें समीकरण क्या प्राप्त होगी? X प्लस तीन बराबर है तीन गुना y प्लस तीन, जिसको हम और सरल करके लिख सकते हैं x प्लस तीन बराबर तीन y प्लस नौ या x माइनस तीन वाई बराबर छः। इसको हम दूसरी समीकरण ले लेते हैं। अतः इस स्थिति का बीजगणितीय रूप निम्नलिखित है, x माइनस सात वाई बराबर माइनस बयालीस और x माइनस तीन वाई बराबर छः, ये दूसरी समीकरण है। अब इस स्थिति का ग्राफीय रूप इस प्रकार है। समीकरण एक के लिए हम लिख पाएंगे माइनस सात वाई बराबर माइनस बयालीस माइनस एक्स। यहाँ देखिए बच्चों, हमने इसको सरल बनाने के लिए माइनस एक से पूरी समीकरण को गुणा कर लिया। उससे क्या हुआ, सारे साइन हमारे चेंज हो गए और क्या मिला, सात वाई बराबर बयालीस प्लस एक्स, जिसको हम लिख सकते हैं y बराबर बयालीस प्लस एक्स बटा सात। इसको हम हल करते हैं।
देखिए, ये हमें मिलेगा समीकरण दो के लिए x minus तीन वाई बराबर छः और माइनस तीन वाई को हम लिख पाएंगे छः माइनस एक्स। तो तीन वाई यहाँ पे भी हमने वही किया, हमने माइनस वन से गुणा किया तो हमारे सारे चिन्ह बदल गए। तीन वाई बराबर हो गया x minus छः के या y बराबर हो गया x minus छः बटा तीन के। इसमें हमने संख्याएं रखी जैसे ऊपर रखी थी, नौ माइनस छः हो जाएगा तीन, तीन बटा तीन हो गया एक। तो हमने x का मान रख करके y का मान निकाला। ऐसे ही हमने x का मान शून्य रखा तो हमें मिला माइनस छः बटा तीन जो हो गया माइनस दो। इसी प्रकार तीन माइनस छः हो जाएगा माइनस तीन बटा तीन जो हो गया माइनस एक। इसका ग्राफ हम देखते हैं कैसा लगेगा देखने में। इसके बिंदु हैं हमारे पास शून्य माइनस दो और यहाँ पे छः शून्य। और दूसरी समीकरण का ग्राफ है शून्य छः और सात सात। इस प्रकार हमारे पास ये दो रेखाएं प्राप्त होंगी इस समीकरणों की। रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफीय विधि से हल में हम दो चरों में एक रैखिक समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाओं के व्यवहार को तथा हल के अस्तित्व होने को निम्न प्रकार से एक सारांश के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर सकती हैं। इस स्थिति में समीकरण युग्म का अद्वितीय हल होता है, जिसको हम कहते हैं अविरोधी समीकरण युग्म। दूसरे में रेखाएं समांतर हो जाती हैं। इस स्थिति में समीकरणों का कोई हल नहीं होता, जिसको हम कहते हैं असंगत समीकरण युग्म। तीसरी स्थिति में रेखाएं संपाती हो सकती हैं। इस स्थिति में समीकरणों के अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, जिसको हम आश्रित समीकरण युग्म कहते हैं या संगत भी कहते हैं। आप देख सकते हैं a one x plus b one y plus c one बराबर है शून्य के और a two x plus b two y plus c two बराबर है शून्य से निरूपित रेखाएं या तो प्रतिच्छेद करती हैं तो ए वन बटा ए टू बराबर नहीं होता b one upon b two के। संपाती हैं तो ए वन बटा ए टू बराबर होगा b one upon b two के, जो बराबर होगा c one upon c two के। समांतर हैं तो a one upon a two बराबर होगा b one upon b two के, लेकिन बराबर नहीं होगा c one upon c two के। वास्तव में इसका विलोम भी किसी भी रेखा युग्म के लिए सत्य है। आइए आपकी प्रश्नावली तीन दशमलव दो हल करते हैं।
निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके ग्राफीय विधि से हल कीजिए। कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। आइए इसका हम हल कैसे करेंगे। मान लीजिए लड़कियों की संख्या x है तथा लड़कों की संख्या y है। विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है? 10। इसलिए x जमा y कितना हो जाएगा? 10। इसको हम पहली समीकरण ले लेते हैं। प्रश्न के अनुसार लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, इसलिए x कितना हो जाएगा? Y जमा चार। इसको हम दूसरी समीकरण ले लेते हैं। ग्राफीय रूप से इस प्रकार से प्रत्येक समीकरण के हल के लिए हमारे पास देखिए कैसे हमने हल निकाला, y बराबर दस माइनस एक्स। अगर हमने x की संख्या पाँच ली तो दस माइनस पाँच हो गया पाँच, चार ली तो दस माइनस चार हो गया छः, इसी प्रकार छः लेंगे तो दस माइनस छः हो जाएगा चार और दस माइनस तीन लेंगे सात, ऐसे ही दस माइनस सात लेंगे तो तीन। ये हमारे पास बिंदु मिल गए ग्राफ में बनाने के लिए। से समीकरण दो के लिए y बराबर होगा x minus चार, इसमें हमने x का मान रखा पाँच तो y का मान आ गया पाँच माइनस चार एक। इसी प्रकार हमने जब x का मान रखा चार तो चार माइनस चार कितना हो गया शून्य। इसी प्रकार तीन अगर लेंगे तो तीन माइनस चार हो जाएगा माइनस एक और सात लेंगे तो सात माइनस चार हो गया तीन। आप ध्यान से देखिए हमारे पास ये उभयनिष्ठ बिंदु प्राप्त हुआ है। हम ग्राफ में देख लेते हैं। ये देखिए हमारे पास सात और तीन, यहाँ पे लड़कियाँ कितनी हैं सात और लड़के कितने हैं तीन। लड़कियाँ चार ज़्यादा थीं तो सात और तीन ये हमारे पास उभयनिष्ठ बिंदु प्राप्त हुआ इन दोनों समीकरण रेखाओं का। समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दूसरा प्रश्न कहता है अनुपातों a1 बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, समांतर हैं या संपाती हैं। पहला प्रश्न है पाँच एक्स माइनस चार वाई प्लस आठ बराबर शून्य, सात एक्स प्लस छः वाई माइनस नौ बराबर शून्य। यहाँ पर आप देखिए अनुपात ए वन बटा ए टू कितना है पाँच बटा सात और बी वन बटा बी टू कितना हो जाएगा माइनस चार बटा छः, जिसको हम माइनस दो बटा तीन भी लिख सकते हैं। तो आपने देखा पाँच बटा सात माइनस दो बटा तीन के बराबर नहीं है, तो इसलिए समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं।
आगे देखते हैं। दूसरा प्रश्न है नौ एक्स प्लस तीन वाई प्लस बारह बराबर शून्य, अठारह एक्स प्लस छः वाई प्लस चौबीस बराबर शून्य। यहाँ पर ए वन बटा ए टू बराबर है नौ बटा अठारह, जिसको हम लिख सकते हैं एक बटा दो। इसी प्रकार बी वन बटा बी टू हो गया तीन बटा छः, जिसको हम लिख सकते हैं एक बटा दो। इसी प्रकार C one upon C two को हमने देखा कितना आया बारह बटा चौबीस, जिसको हम दोबारा सरल करके लिख सकते हैं एक बटा दो। तो आपने क्या देखा, ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू, जो बराबर है सी वन बटा सी टू के। इसलिए समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं संपाती हैं। आइए दूसरा प्रश्न देखते हैं। छः एक्स माइनस तीन वाई प्लस दस बराबर शून्य, दो एक्स माइनस वाई प्लस नौ बराबर शून्य। यहाँ ए वन बटा ए टू क्या हो गया, छः बटा दो, जिसको हम लिख पाते हैं तीन बटा एक। इसी प्रकार बी वन बटा बी टू क्या हो जाएगा, माइनस तीन बटा माइनस एक, जिसको हम लिख पाएंगे तीन बटा एक। और सी वन बटा सी टू को हम लिख पाएंगे दस बटा नौ। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, ए वन बटा A two B one upon B two के बराबर है, लेकिन ये सी वन बटा सी टू के बराबर नहीं है। इसलिए समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं समांतर हैं। आगे देखिए तीसरा प्रश्न क्या कहता है, अनुपातों ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं या असंगत। प्रश्न है तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर है पाँच, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर है सात। इसमें देखिए ए वन बटा ए टू कितना आ गया, तीन बटा दो, और बी वन बटा बी टू कितना आ गया, दो बटा माइनस तीन। आपने देखा ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू के, इसलिए रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं। दूसरा देखते हैं, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर आठ, चार एक्स माइनस छः वाई बराबर नौ। यहाँ ए वन बटा ए टू बराबर होगा दो बटे चार, जिसको हम लिख पाएंगे एक बटा दो। इसी प्रकार बी वन बटा बी टू कितना हुआ, माइनस तीन बटा माइनस छः, जिसको हम सरल करके लिख पाएंगे एक बटा दो। और सी वन बटा सी टू देखिए कितना आया, आठ बटा नौ। फिर हमने देखा कि ए वन बटा ए टू बराबर तो है B one upon B two के, लेकिन वो सी वन बटा सी टू के बराबर नहीं है, इसलिए रैखिक समीकरणों के युग्म यहाँ पर असंगत हैं।
ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न क्या कहता है, निम्न रैखिक समीकरणों के युग्मों में से कौन से युग्म संगत हैं, कौन से असंगत हैं? यदि संगत हैं तो ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। समीकरण है x plus Y बराबर पाँच, दो एक्स प्लस दो वाई बराबर दस। यहाँ ए वन बटा ए टू हम लिख सकते हैं एक बटा दो, यहाँ देखिए यहाँ एक और सामने है यहाँ पे दो। इसी प्रकार बी वन बटा बी टू हो जाएगा एक बटा दो और सी वन बटा सी टू हो जाएगा पाँच बटा दस, जिसको हम सरल करके लिख सकते हैं एक बटा दो। तो हमने क्या देखा, तीनों अनुपात बराबर हैं, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू, इसलिए रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं। प्रत्येक समीकरण के चार हल समीकरण एक के लिए x plus Y बराबर चार को हम लिख सकते हैं y बराबर पाँच माइनस एक्स। इसमें आप देखिए हमने x की मान रखी चार, तो हमें क्या मिल गया, पाँच माइनस चार हुआ एक। इसी प्रकार y बराबर पाँच माइनस दो हुआ तीन। अब हमने तीन मान रखा तो पाँच माइनस तीन हो गया दो और शून्य आ जाएगा अगर हम पाँच रखेंगे, पाँच माइनस पाँच हो गया शून्य। इसी प्रकार से हमें ये बिंदु प्राप्त हुए हैं। तो बच्चों देखिए यहाँ पर हमने दो बटा दो कैंसिल हो गया और हमारे पास समीकरण मिली y बराबर पाँच माइनस एक्स। आपने देखा x का मान हमने चार रखा तो y का मान आ गया एक, x का मान हमने दो रखा तो y का मान आ गया तीन। इसी प्रकार x का मान हमने तीन रखा तो y का मान आ गया दो और अगर हमने x का मान पाँच रखा तो पाँच माइनस पाँच क्या हो गया, शून्य। ये हमारे पास बिंदु मिले ग्राफ पे दर्शाने के लिए। आगे देखते हैं, देखिए ग्राफ, इसमें आपने बिंदु देखा दो तीन, तीन दो और चार एक, दोनों ही समीकरण के बिंदु इसी रेखा पे आ गए हैं, दर्शाए गए हैं। आप देख रहे हो x plus Y बराबर पाँच और दो एक्स प्लस दो वाई बराबर दस, दोनों समीकरण के ग्राफ के जो बिंदु हैं इस पे दर्शाए गए हैं। समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। इसमें हमारा अगला प्रश्न है x minus Y बराबर आठ और तीन एक्स माइनस तीन वाई बराबर सोलह। यहाँ ए वन बटा ए टू है एक बटा तीन और b one upon b two है माइनस एक बटा माइनस तीन, जिसको हम लिख पाएंगे एक बटा तीन। आप देखिए ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू बराबर हैं, लेकिन ध्यान दीजिए सी वन बटा सी टू कितना आ रहा है, आठ बटे सोलह, जिसको हम सरल करके लिख पाएंगे एक बटा दो। तो हम क्या देख रहे हैं, ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के, लेकिन बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू के, इसलिए रैखिक समीकरणों के युग्म यहाँ पर असंगत हैं।
ठीक है, आइए दूसरा प्रश्न देखते हैं। दो एक्स प्लस वाई माइनस छः बराबर शून्य और चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार बराबर शून्य। यहाँ ए वन बटा ए टू कितना हो गया? दो बटा चार, जिसको हमने सरल करके लिखा एक बटा दो, और बी वन बटा बी टू क्या है? एक बटा माइनस दो। यहाँ हम देख रहे हैं ए वन बटा ए टू बी वन बटा बी टू के बराबर नहीं है, इसलिए रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं। प्रत्येक समीकरण के हल समीकरण दो एक्स प्लस वाई माइनस छः बराबर शून्य को हम कैसे लिख पाएंगे? y बराबर छः माइनस दो एक्स। अब देखिए, अगर हम x का मान एक रखते हैं तो हमें छः माइनस दो कितना मिलेगा? चार। इसी प्रकार हमने x का मान अगर दो रखा तो हमें मिलेगा छः माइनस दो दूनी चार, तो ये हो जाएगा दो। इसी प्रकार अगर हमने शून्य रखा तो y बराबर छः हमें मिलेगा, तो हमारे पास तीन बिंदु मिल गए। अब हम देखते हैं दूसरी समीकरण के लिए चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार बराबर है शून्य के। इसको हम लिख पाएंगे माइनस दो वाई बराबर चार माइनस चार एक्स। चार उधर जाएगा तो साइन बदल जाएगा, चार एक्स का भी साइन बदल जाएगा। अब हमने बच्चों वही किया, यहाँ पे माइनस एक से गुना करके अपनी समीकरण को सरल बना लिया, दो वाई बराबर चार एक्स माइनस चार। अब हमने इसमें y का मान रखेंगे चार एक्स माइनस चार बटा दो। इसमें अगर हम x का मान शून्य रखते हैं तो y का मान हमें मिलेगा माइनस दो। X का मान अगर एक रखते हैं तो चार माइनस चार हो गया शून्य, और दो रखते हैं x का मान तो दो गुन दो दुनी चार दुनी आठ, आठ माइनस चार हो गया चार, चार बटा दो हो गया दो। इसी प्रकार तीन रखेंगे तो चार तीय बारह, बारह माइनस चार हो गया आठ, आठ बटा दो हो गया चार। अब देखते हैं हम इसका ग्राफ। ये देखिए दो एक्स प्लस वाई बराबर छः की रेखा ये है, जिसमें हमारे बिंदु हैं एक चार और दो दो। इस प्रकार दूसरा वाला चार एक्स माइनस दो वाई बराबर है चार, इनके बिंदु हमारे पास हैं तीन चार, दो दो और एक शून्य। आप देख रहे हैं कि इनका उभयनिष्ठ बिंदु क्या है, दो दो। तो समझ में आया बच्चों ग्राफ। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न कहता है, एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है का अर्ध परिमाप 36 मीटर है, बाग की विमाएं ज्ञात कीजिए। मान लीजिए आयताकार बाग की चौड़ाई है, ये देखिए चौड़ाई है x और लंबाई है y। इसमें अर्ध परिमाप अर्ध परिमाप का हमारे पास क्या है फॉर्मूला? दो गुना L plus B, है ना, जहाँ पे हमने L ले लिया x और B ले लिया यहाँ पे y। तो हमारे पास आधा, इसने कहा ना हमारे पास अर्ध परिमाप 36, तो परिमाप का आधा 36 है। यहाँ दो से दो कैंसिल हो गया, तो हमारे पास समीकरण क्या मिली? X plus Y बराबर छत्तीस। प्रश्न के अनुसार बाघ की लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, इसलिए हमारे पास दूसरा समीकरण क्या मिला बच्चों? Y बराबर x plus चार। ये दूसरा समीकरण हो गया। आइए अब हम इनके बिंदु निकालते हैं। आप देखिए x जमा y बराबर छत्तीस को हम लिख पाएंगे y बराबर छत्तीस माइनस x। इसमें अगर हम x का मान शून्य रखते हैं तो आप देखिए y का मान कितना आ गया? छत्तीस। और अगर हम छत्तीस रखते हैं x का मान तो छत्तीस माइनस छत्तीस कितना हो गया? शून्य। और अगर हम सोलह रखते हैं तो y का मान आ जाएगा बीस। इसी प्रकार दूसरी समीकरण को हल करते हैं, y बराबर x जमा चार। इसमें x का मान अगर हम शून्य रखते हैं तो y का मान आ जाता है चार, और x का मान अगर हम आठ रखते हैं तो y का मान आ जाएगा बारह, और x का मान अगर हम बारह रखते हैं तो बारह प्लस चार कितना हो गया? सोलह, और x का मान अगर हम सोलह रखते हैं तो सोलह प्लस चार हो गया बीस। ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पर सोलह बीस, सोलह बीस ये उभयनिष्ठ बिंदु है। आइए देखते हैं ग्राफ। ये देखिए y minus x बराबर चार और y plus x बराबर छत्तीस, इन दोनों का आप देखिए y minus x बराबर चार का ये रेखा है, इसके ऊपर सोलह बीस, बारह सोलह, आठ बारह और शून्य चार ये बिंदु इसके ऊपर हैं। और दूसरी रेखा हमें मिली y जमा x बराबर छत्तीस की, इसमें हमारे बिंदु हैं छत्तीस शून्य, सोलह बीस और शून्य छत्तीस। इस प्रकार आप देख पा रहे हो कि हमारा उभयनिष्ठ बिंदु क्या हुआ यहाँ पे सोलह बीस। हमारे पास लंबाई हुई बीस और चौड़ाई हुई सोलह। प्रश्न छः, एक रैखिक समीकरण दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ बराबर शून्य दी गई है। दो चरों में एक ऐसी और रैखिक समीकरण लिखिए ताकि युग्म का ज्यामितीय निरूपण जैसा कि प्रतिच्छेद करती रेखाएं हों, समांतर रेखाएं हों या संपाती रेखाएं हों। दी गई रेखा हमारे पास क्या है? दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ बराबर शून्य तथा प्रतिच्छेद करती रेखा हम क्या लिख सकते हैं? X plus तीन वाई माइनस दस बराबर शून्य, क्योंकि हमने इसका ध्यान दिया ए वन बटा ए टू बराबर नहीं होना चाहिए बी वन बटा बी टू के। ऐसी आप अपनी तरफ से और भी उदाहरण दे सकते हैं और जांच कर सकते हैं जिसमें ए वन बटा ए टू बी वन बटा बी टू के बराबर ना हो। दूसरे में देखिए, दी गई रेखा हमारे पास है दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ बराबर शून्य तथा समांतर रेखा को हमने क्या किया, दो से गुना कर लिया, चार एक्स प्लस छः वाई माइनस नौ बराबर शून्य। आप देखिए यहाँ पे हमने क्या ध्यान दिया, ए वन बटा ए टू बराबर होना चाहिए B one upon B two के, लेकिन बराबर नहीं होना चाहिए सी वन बटा सी टू के। तीसरा देखिए, दी गई रेखा हमारे पास है दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ बराबर शून्य तथा संपाती रेखा क्या है, चार एक्स प्लस छः वाई माइनस सोलह बराबर शून्य। आप ध्यान दीजिए, हमने पूरी समीकरण को दो से गुणा कर दिया। क्यों? क्योंकि हमें चाहिए था तीनों अनुपात बराबर, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू के। समझ में आया बच्चों? चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न सात देखिए, समीकरणों x minus y plus one बराबर शून्य और तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर शून्य का ग्राफ खींचिए। X अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार को छायांकित कीजिए। आइए प्रत्येक समीकरण के तीन हल निकाल लेते हैं। हमारे पास समीकरण है x minus y plus one बराबर शून्य, जिसको हम लिख पाएंगे माइनस वाई बराबर माइनस एक्स माइनस एक। यहाँ पे बच्चों हमने माइनस वन से फिर से पूरी समीकरण को गुणा कर लिया और सरल बना लिया, तो हमें क्या मिल गया, y बराबर x जमा एक। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम x का मान रखते हैं शून्य तो हमें क्या मिला, y बराबर एक। ऐसे ही हमने x का मान रखा एक तो हमें y मिला दो। इसी प्रकार हमने अगर x का मान दो रखा तो y का मान हमें मिला तीन। ठीक है, तो हमें तीन बिंदु प्राप्त हुए। अब हम दूसरी समीकरण के लिए देख लेते हैं। तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर शून्य, इसको हम लिख पाएंगे दो वाई बराबर बारह माइनस तीन एक्स, या y बराबर होगा बारह माइनस तीन एक्स बटा दो। यहाँ पे ध्यान दीजिए, अगर हम x का मान चार रखते हैं तो बारह माइनस तीन गुना चार क्या हो गया, बारह, बारह माइनस बारह हो गया शून्य, शून्य बटा दो होगा शून्य। इसी प्रकार अगर हम दो ले लेते हैं x का मान तो y बराबर होगा बारह माइनस तीन दूनी छः, बारह माइनस छः हो गया छः, छः बटा दो हो गया तीन। और तीसरा बिंदु, अगर हम x का मान शून्य रख लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा बारह बटा दो और हमारे पास बिंदु मिल जाएगा शून्य छः। इस प्रकार हमने अब बिंदु निकाल लिए, ग्राफ देख लेते हैं।
ये देखिए, बहुत ही प्यारा ग्राफ बना है और हमने इस त्रिभुजाकार का को छायांकित भी करके दिखाया है। ये हमारे पास ए, बी और सी ये बिंदु मिले हैं। ये है हमारा दो, तीन और यहाँ पर है हमारे पास माइनस एक, शून्य और ये है चार, शून्य। और ये हमारे पास दो रेखाएं हैं, तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बराबर माइनस बारह बराबर शून्य और दूसरी है x minus y plus one बराबर शून्य। तो समझ में आया बच्चों आपको ग्राफ? आइए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न है, दो रेल पटरियां समीकरणों x plus दो वाई माइनस चार बराबर शून्य और दो एक्स प्लस चार वाई माइनस बारह बराबर शून्य द्वारा निरूपित की गई हैं। इस स्थिति को ज्यामितीय रूप से व्यक्त कीजिए। दूसरा प्रश्न है, समीकरण x minus Y plus दो बराबर शून्य और चार एक्स माइनस वाई माइनस चार बराबर शून्य के युग्म का आलेख खींचिए। इस प्रकार खींची गई रेखाओं और x अक्ष से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न तीन है, ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म x plus तीन वाई बराबर छः और दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर बारह संगत हैं। यदि ऐसा है तो उन्हें ग्राफ द्वारा हल कीजिए। प्रश्न चार, ग्राफ द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म का हल नहीं है, अद्वितीय हल है अथवा अपरिचित रूप से अनेक हल हैं। पाँच एक्स माइनस आठ वाई प्लस एक बराबर शून्य, तीन एक्स माइनस चौबीस बटा पाँच वाई प्लस तीन बटा पाँच बराबर शून्य। आइए आप सारांश देख लेते हैं। आपने निम्न तथ्यों का अध्ययन किया है। पहला, दो चरों में दो रैखिक समीकरण का एक रैखिक समीकरणों का युग्म कहलाती है। रैखिक समीकरण युग्म का सबसे व्यापक रूप है a one x plus b one y plus c one बराबर शून्य, a two x plus b two y plus c two बराबर शून्य, जहाँ a one, a two, b one, b two ऐसी वास्तविक संख्याएं हैं कि ए वन का मान ए वन की घात दो प्लस बी वन की घात दो शून्य के बराबर नहीं है, ए टू की घात दो प्लस बी टू की घात दो शून्य के बराबर नहीं है।
और हमने ये भी पढ़ा, एक रैखिक समीकरण युग्म को ग्राफीय रूप में निरूपित किया जा सकता है और हल किया जा सकता है। ग्राफीय विधि द्वारा, बीजगणितीय विधि द्वारा। और ग्राफीय विधि में हमने ये भी सीखा कि दो चरों में एक रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफ दो रेखाएं निरूपित करता है। हमने ये भी जाना कि यदि रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं तो वह बिंदु दोनों समीकरण का अद्वितीय हल होता है। इस स्थिति में समीकरण युग्म संगत होता है। यदि रेखाएं संपाती हैं तो उसके अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। रेखा पर स्थित प्रत्येक बिंदु हल होता है। इस स्थिति में समीकरण युग्म आश्रित या संगत होता है। यदि रेखाएं समांतर हैं तो समीकरण युग्म का कोई हल नहीं होता। इस स्थिति में समीकरण युग्म को हम असंगत होता है। यदि दिए गए रैखिक समीकरण a one x plus b one y plus c one बराबर है शून्य और a two x plus b two y plus c two बराबर है शून्य एक रैखिक समीकरण युग्म को प्रदर्शित करते हैं तो निम्न स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। क्या पढ़ा था हमने? ए वन बटा ए टू जब बराबर नहीं होता बी वन बटा बी टू के, इस स्थिति में रैखिक समीकरण युग्म संगत होते हैं। ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के, लेकिन बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू के, इस स्थिति में रैखिक समीकरण युग्म असंगत होता है। तीसरी में ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के और सी वन बटा सी टू के, तो इस स्थिति में रैखिक समीकरण युग्म आश्रित संगत होता है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिए और आप इसको बहुत ही सरल पाएंगे। धन्यवाद।